गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पाठ तीन, उपभोक्तावादी संस्कृति पढ़ेंगे। इसके लेखक हैं श्यामचरण दुबे। जीवन परिचय इनका। सन 1922 में सुप्रसिद्ध साहित्यकार श्यामचरण दुबे का जन्म मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र में हुआ। इनकी प्रारंभिक शिक्षा स्थानीय विद्यालयों में ही संपन्न हुई। इसके बाद इन्होंने नागपुर विश्वविद्यालय से मानव विज्ञान में पीएचडी की उपाधि प्राप्त की। इन्होंने विभिन्न विश्वविद्यालयों में अध्यापन अध्यापन कार्य किया तथा अनेक प्रसिद्ध संस्थाओं में प्रमुख पदों पर कार्य किया। इनकी कुछ रचनाएँ हैं जिनके बारे में बताया गया है कि इनकी प्रमुख साहित्यिक रचनाएँ हैं। श्यामचरण दुबे ने जी जीवन की प्रमुख रचनाएँ इस प्रकार से हैं, जैसे मानव और संस्कृति संस्कृति और शिक्षा, परंपरा और इतिहास परंपरा और इतिहास बोध, समाज और भविष्य, संक्रमण की पीड़ा, भारतीय ग्राम विकास का समासा, समय और संस्कृति आदि। तो ये पाठ है उपभोक्तावादी संस्कृति। इसके अंदर क्या बताया गया है? पाठ परिचय। प्रस्तुत लेख के माध्यम से लेखक श्री श्यामचरण दुबे ने बाज़ार की गिर, गिरफ्त में आ रहे समाज की असली स्वरूप को व्यक्त किया। आज हमारे देश में अनेक दिशाओं में प्रगति की है, विशेषकर औद्योगिक क्षेत्र में बहुत, हम बहुत आगे बढ़ रहे हैं। अनेक प्रकार की वस्तुओं का उत्पादन हो रहा है। उत्पादन और अधिक बढ़ाने के लिए उसकी खपत ज़रूरी है, इसलिए उत्पादक विज्ञापनों के द्वारा धुआंधार प्रकार से अपने उपभोक्ता उपभोक्ता बढ़ा रहे हैं। परिणाम यह है कि चमक दमक के आकर्षण में हम बड़े उपभोक्ताओं, उपभोक्ता बन गए। बाज़ार में उपलब्ध अधिक से अधिक चीज़ों को हम भोगना चाहते हैं, यही उपभोक्तावाद है। इस पाठ में लेखक ने हमें सावधान किया है कि उपभोक्तावादी जीवन शैली के पीछे भागने से अंत में हमें अशांति और और विषमता ही हाथ में आएगी। तो इसके अंदर पाठ में क्या बताया गया कि उपभोक्ता के आजकल की जो बाज़ार में जो वस्तुएँ आ रही हैं, उनको हम खरीदने के लिए किस तरह से तत्पर रहते हैं। और साथ में ही कि विज्ञापन से किस प्रकार से विज्ञापन उनको, उनका प्रचार प्रसार करते हैं और आखिर में हम उनको खरीदने के लिए विवश हो जाते हैं। यही इसके अंदर बताया गया है कि धीरे धीरे सब कुछ बदल रहा है, एक नई जीवन शैली का वर्चस्व स्थापित कर रही है, उसके साथ आ रहा है एक नया जीवन दर्शन, उपभोक्तावाद का दर्शन। उत्पादन बढ़ाने पर जो ज़ोर है चारों ओर, यह उत्पादक आपके लिए, आपके भोग के लिए, आपके सुख के लिए। सुख की व्याख्या बदल गई, उपभोग, भोग ही सुख है। एक सूक्ष्म बदलाव आया है नई स्थिति में उत्पादन के लिए, उत्पाद के लिए, पर आप यह भूल जाते हैं कि जाने अनजाने आज के माहौल में आपका चरित्र भी बदल रहा है और आप उत्पाद को समर्पित होते जा रहे हैं। विलासिता की सामग्री से बाज़ार भरा पड़ा है, जो आपको लुभाने की जी तोड़ कोशिश में निरंतर लगी रहती है। जीव, दैनिक जीवन में काम आने वस्तुओं को ही लीजिए। टूथपेस्ट यह दांतों को मोती जैसा चमकाता है, बनाता है, यह मुँह की दुर्गंध हटाता है, यह मसूड़ों को मजबूत करता है और यह पूर्ण सुरक्षा देता है। वह सब करके जो तीन चार पेस्ट अलग अलग हैं अलग अलग करते हैं। किसी पेस्ट का मैजिक फॉर्मूला है, कोई बबूल या नीम के गुणों से भरपूर है, कोई ऋषि मुनियों द्वारा स्वीकृत तथा मान्य वनस्पति व खनिज तत्वों के मिश्रण से बना है। जो चाहे चुन लीजिए। यदि पेस्ट अच्छा है तो ब्रश भी अच्छा होना चाहिए। आकार, रंग, बनावट, पहुँच और सफाई की क्षमता अलग अलग, एक से बढ़कर एक। मुँह की दुर्गंध से बचने के लिए माउथ वॉश भी चाहिए। सूची और लंबी हो सकती है, पर इतनी चीज़ें चीज़ों का ही बिल काफ़ी बड़ा हो जाएगा, क्योंकि आप शायद बहुविज्ञापित और कीमती ब्रांड खरीदना ही पसंद करें। सौंदर्य प्रसाधनों की भीड़ तो चमत्कृत कर देने वाली है। हर माह उसमें नए नए उत्पादन जुड़ते हैं। साबुन ही देखिए, एक में हल्की खुशबू है, दूसरे में तेज। एक दिन भर आपके शरीर को तरोताजा रखता है, दूसरा पसीना रोकता है, तीसरा जम से आपकी सुरक्षा करता है। यह लीजिए सिने स्टार्स के सौंदर्य का रहस्य, उनका मनपसंद साबुन। सच्चाई का अर्थ समझना चाहते हैं, यह लीजिए, शरीर को पवित्र रखता है। यह लीजिए, शुद्ध गंगा जल में बनी साबुन चमड़ी को नर्म रखने के लिए। यह लीजिए, महँगी है पर आपके सौंदर्य में निखार ला देगी। तो इस प्रकार से इसमें बताया है कि किस प्रकार से जो चीज़ें हैं समाज में जो बिकने वाली, बाज़ार में जो चीज़ें बिकती हैं उनको किस प्रकार से बढ़ा चढ़ाकर उनके बारे में बताया जाता है और किस प्रकार से हम लोग उनको खरीदने के लिए लालायित हो जाते हैं, हम उनको खरीदने के लिए मजबूर हो जाते हैं, चाहे वो चीज़ कैसी भी हो, हम उसकी उसकी गुणवत्ता को नहीं देखते, बल्कि हम उसको, उसके विज्ञापन को देख कर ही उसको खरीदने के लिए मजबूर हो जाते हैं। इसके आगे है, लेखक के अनुसार अनेक तरह के बुटीक खुले हुए हैं जहाँ समय के अनुसार और महँगे कपड़े पहनने को मिलते हैं। पुराने फैशन के कपड़े पहनने में लोगों को लज्जा आती है। घड़ी समय देखने में के काम आती है, किंतु दूसरों को दिखाने के लिए लोग महँगी से महँगी घड़ी खरीदते हैं। म्यूजिक सिस्टम महँगा होना चाहिए, चाहे संगीत समझ में समझ ही न आता हो। इसी तरह लोग दिखाई दिखावे बढ़ाई के लिए कंप्यूटर खरीदते हैं। वर्तमान लोग सुख सुविधाओं को देखने लगे हैं। अच्छे होटल में खाना, अच्छे अस्पताल में इलाज करवाना, अच्छे महाविद्यालय विश्वविद्यालय में शिक्षा प्राप्त करना उनका मान बढ़ाता है। अमेरिका, यूरोप जैसे देशों में तो एक मोटी कीमत देकर अपने अंतिम संस्कार और विश्राम का प्रबंध भी किया जाता है। इस बात इस प्रकार की बातें हमारे देश में भी हो सकती हैं। अपनी प्रतिष्ठा स्थापित करने के कई तरीके होते हैं। इस तरह लेखक ने उपभोक्तावादी समाज का चित्रण किया है। उनके लिए विज्ञापन का विशेष महत्व है। यही उनके अपने अनुरूप लगता है, यही उन्हें अपने अनुरूप लगता है।
तो किस प्रकार से कि लोग खरीदने के लिए, रहने के लिए, यानी जो भी चीज़ें हों कि घड़ी, एक घड़ी का काम है समय दिखाने के लिए, लेकिन लोग दिखावे के लिए महँगी से महँगी चीज़ खरीदने के लिए लालायित हो जाते हैं, यानी उसको खरीदने के लिए, लोगों को दिखाने के लिए ये सारी चीज़ें करते हैं। यहाँ लेखक प्रश्न करता है कि इस उपभोक्ता उपभोक्ता संस्कृति का विकास भारत में क्यों हो रहा है। लेखक तर्क देता है कि भारत में सामंती संस्कृति के तत्व पहले भी थे और संस्कृति से उपभोक्तावाद जुड़ा रहा है। आज समय बदल गया है, आज सांस्कृतिक पहचान करें तो पाएँगे परंपराओं का महत्व समाप्त हो गया है, आस्थाओं का विनाश हो गया है। हम बुद्धि से अपने आप को दास समझने लगे हैं, विदेशी संस्कृति को अपना रहे हैं, अपनी झूठी अपनी झूठी प्रतिष्ठा बनाने के लिए अपनों को धोखा दे रहे हैं, अपनों को भुलाकर आधुनिकता के फरेब में धंसते जा रहे हैं। हमारा समाज भी दूसरों के इशारों पर चल रहा है। विज्ञापन और प्रसार का सम्मोहन हमारी मानसिकता को बदल रहा है। अब यह चिंता का विषय बनता जा रहा है कि इस संस्कृति के फैलाव के क्या परिणाम निकलेंगे। संसाधनों को दुरुपयोग हो रहा है, विदेशी वस्तुओं को पसंद किया जा रहा है, लोगों के लोगों में आपसी दूरी बढ़ रही है। इस प्रकार का अंतर अशांति उत्पन्न करता है। हम अपने लक्ष्य को पाने के लिए भटक जाएँगे। आज मर्यादाएँ टूट रही हैं, नैतिक मानदंड ढीले होते जा रहे हैं, सभी स्वार्थ पूर्ति में लगे हुए हैं, दूसरों के विषय में कोई नहीं सोचता, भोग की इच्छा बहुत अधिक फैली हुई है। गांधी जी के अनुसार हम अपने आदर्शों पर टिके रहते हुए स्वस्थ सांस्कृतिक प्रभावों को भी अपनाना चाहिए। उपभोक्ता संस्कृति हमारे लिए खतरा है, आने वाले समय के लिए बहुत बड़ी चुनौती बन जाएगी कि हम भी किस प्रकार से धीरे धीरे इस उपभोक्तावादी संस्कृति में फंसते जा रहे हैं, किस प्रकार से हम विदेशी चीज़ों को अपना रहे हैं।